चाहरे के सदारत जनाब रौफ सिदी खिसाब करेंगे सुभाई वजीरे सेर्ज, सनद और तिजारत वो हमारी दर्वयान मौझूद है लेकिन रौफ सेर्ज को रिवायत जो पाकिस्तान से है मुझे जानते हैं कि विडियो की विज़त से तांफिद होती है आप लोग अगर चाय और स्नाइक्स यहां आपकी उसकतर जनाब रौफ से दीटे भाई से इनने इंजाब पे लिए सवाले से सुभाई वजीरे से सानद वजी जानत जनाब रौफ से दीटे जाओ किसी तारौफ के मौदाए दीए इल्मी और अदबी शक्सियत के साथी कुछ हैनानात भी है वो हम बाद में करते रहें अभी हम मुझाहिदे की पिदा तिलावादी किलाएं पाक से खुदा एज़राद की बावरकत नाम से करेंगे इसके लिए मैं फर्जाद अबास फर्जाद अबास बंतर में सिर्वा आकि पिलावादी किलाएं पाक करें फर्जाद अबास आओ लॉघू भाप लगीत हम लगीम भी बिस्म लॉई रर्रह्मान रर्रहीम अम्हंद भल्हार रब तालम ये उर्रहुनमार ररहीम मालिक यूम धतीम इयाक अबनों इयाक अस्दाइम इष्ब सुखते ब स्थखेम सुखते लजीन आवता लेखंद में मुलक रहिंद। इसके साथ ही हम मुशायरे के बाकाईला आखास करें इसे पहले एक तो मिनट की समय खराश है प्रोट गैवार एड़ा के हुआले से क्योंकि आप तवाम हज़रात माशवरा से खावाम शौरा एकराम तो खुबी वाकित हैं कि गैवार एड़ा के अरड़ा में नन परमशर मुई आदों पे मुखतलिफ अदबी समाजी समदर पे आवास बहुत तूज रही है अदबी और शायरी सरगर्मिया शौरा अदब के हुआले से सरगर्मिया मुसलसल हम रखते हैं और इससे पहले जो हमने मुशायरा किया था जो हमारे मुखतलिफ शौरा एकरांग और मुखतलिफ मैमान तश्रीफ लाएते वो बखुवी वाकिफ है कि एक बहुत बड़ा मुशायरा हमने आर्गनाइज़ के था एक हैंसान स्कूल में उससे पहले थांड़ क्लिफ में एक मुशायरा हमने मरकित के था भी थांड़ क्लिफ में हमने एक नातिया मैफिल सजाई थी हवातीन के हवाले जी थी वो नातिया मैफिल इसी तरह से आज हमने ये एक मुशायरा मरकित किया हैं उसकी वज़ा जो अभी आप मैस्सूस कर रहा हैं कि तोड़ा सा मुकतसर है बनिजबत उसके कि जो हम पहले ब परसंट उसकी वज़ा अमेरिका मैं सभी को एक साथ बताऊंगा रोफ सदी भाई के भी कंफरमेशन हुई है तीन-चार रोस पेश्टर के रोफ सदी भाई तश्रीफ ला रहें और तो जब रोफ भाई की जो के एंप कैनड़ा के जहत्मां एक कर्वेंशन है उसमें शिर्क यह माशाले शे बहुत सारे कला में बहुत सारे किताबें के अवाने शायों प्रकी है इसके लावड़ा अभी खान कापज की हिस्टर के उपर टारीफ का इकवार मना काम हमेर रोफ सुझी वसाना कॉध की तारीफ उना तर्पकी है जिसमें उन्होंने दमांग पर बारी की होगे ख्याल रखता है उसके मतवली और दीकर तफसिला उसे तकी बारी से कुछ अपने खुतुब्स यहां हमारे पास मौजूद है हमकी और आप मैसे जो लोग पसंद करें पीछे हमारे साथ की बैठे हैं खुतुब लेके इसका जो हदिया है वह बिल्कुल मामुली मुक्तसर सा लादा नहीं है परेशानी के बाइस के हदिया बहुत बड़ा रखा है इसके साथ यह किताब है तायदरी गलता हुसें के हुआले से के जिनकी अभी दस दिन हफ़ता दस दिन पहले होगी एक किताब कि रुनमाई हुई है क्राँची में कि जिसमें उनकी तसावीर के जरीए उनकी तारिख बेहां किस तरह से जद्व जहद की और अपने जो किताब किताब कितने मरादिल के साथ और कितनी सहुवत और परिशाने के साथ गुजारा है वह भी किताब यहां माजूद है उसका हदिया 50 डालर है क्योंकि तस्वीरी बायोग्राफी यह इस तोड़ादा उसकी अगीमत जाता है अब इसके साथ ही मैं मुशारवे के बागा आदा आगास के लिए हमारे जवासाल शायर अकील है जर्मा इस गुजारेश है के वो तश्रीफ लाएं और अपना कलाम सुनाएं अकील है जर्मा अब इसके नारे तुम उसके नारे हो गए हम इस किनारे तुम इस किनारे हो गए बीच में हायल दरिया के ये धारे हो गए कब किसी को किसी का सहारा मिला लोग क्यूं कहते हैं बे सहारे हो गए वो आहो पुगा जो हमसे मनसूग थे शेर में ठलके इस तारे हो गए और लोग जो हमको प्यारे थे बहुत दूर जाकर आस्मा के तारे हो गए वो भी खुश हो गए हम भी मुतमें आखों ही आखों में कुछ इशारे हो गए और उसने आसू जब्द करते हुए मुझसे का जो गए तुमारे थे अब तुमारे उसने आसू जब्द करते हुए मुझसे का जो वहम तुम्हारे थे अब हमारे हो गए और थी कुछ मजबूरियां आसुज़त करने पड़े थी कुछ मजबूरियां आसुज़त करने पड़े खुलके रोए वोए कितने जमाने हो गए और जब से उसने हम को चाहा है अपी जब से उसने हम को चाहा है अपी कि खुद को भी हम कितने प्यारे हो गए हैं, हम इस के नारे, तुम इस के नारे हो गए हैं, पर मुखत सिर्थ ये एक वज़त, कि अपना घर छोड़ के गयरों से ठिकाना चाहा, अपना घर छोड़ के गयरों से ठिकाना चाहा, गयारे गयर में घर अपना बनाना चाहा, यूं तो सब खौाहिश हैं हो गई पूरी अपनी मिल सका होना जिसे अपना बनाना चाहा और दिल आवारा को इतना ही सुकू मिलता गया जितना जितना मुझे जालिम ने सताना चाहा और ले उड़ी हाए जमाने की हवाएं उसको ले उड़ी हाए जमाने की हवाएं उसको हाज़ जब मेरी तरफ उसने बढ़ाना चाहा और बात मरने के बाकी रहे शारत अपनी बात मरने के बाकी रहे शारत अपनी एक हसी ताज महल हमने बनाना चाहा और मेरी तनहाईयां ही साथ रहीं मेरे अधीब, फिर कभी हमने ना घर अपना बनाना चाहा, अपना घर शोड़ गे, बहुत शुक्रेब। यह थे अधी लादर, जो अपनी दो फद्रे सुनाई इनोंने चमा साल शायर हैं, इंशाला आगे चलके इनकी शायरी में मजीद बेच्टरी आईगी और यह शुक्र, इस वब आए पार इस मुआ शायरे में कैनाडा की शायरी के हवाले से बहुत बड़ी बड़ी शायरी शाय